भोजपुरी के सुपरस्टार और बड़े अच्छे गायक कलाकार दिनेश लाल यादव निरहुआ जी हमारे साथ हैं। आज ये BJP ज्वाइन कर रहे हैं और संभवतः आजमगढ़ से इलेक्शन भी लड़ेंगे, उनसे बात करते हैं। ये बताइए, भोजपुरी फिल्में करते करते और तमाम कला दिखाते हुए आप अचानक से राजनीति में क्यों आ गए?
आ, उसका कारण ये है कि <clears throat> पहले मैं मुझे भी ऐसा लगता था कि मैं राजनीति में नहीं जाऊंगा, और कई बार मुझसे पूछा गया तो मैंने ये कहा भी कि मैं राजनीति में नहीं जाऊंगा, मेरे लिए नहीं है राजनीति। एक दिन मेरी मुलाकात जो है माननीय मुख्यमंत्री जी से हुई, योगी आदित्यनाथ जी से, और उन्होंने एक ऐसी बात कही कि मुझे लगा कि मैंने इस दृष्टिकोण से सोचा क्यों नहीं। उन्होंने कहा कि आप बहुत अच्छे कलाकार हैं और आपको लोग बहुत प्यार करते हैं, आप लोगों के लिए बहुत अच्छी फिल्में बना रहे हैं, उनका मनोरंजन कर रहे हैं, पर अगर आप ये करते हुए उनके लिए, अगर आप उनकी सेवा करने के लिए राजनीति में भी आए तो क्या बुराई है। तो मुझे लगा कि सही बात है, अगर मैं अपना काम करते हुए अपने लोगों के लिए, जो लोग मुझे आज जो भी मिला है, जहां भी पहुंचा हूं, एक गांव का लड़का जो किसानी करता था, किसान के घर में पैदा हुआ, उसको गांव के लोगों ने इतना सारा प्यार देके, आशीर्वाद देके और सिनेमा में इतनी ऊंचाई पे पहुंचाया। तो अगर मुझे ऐसा मौका मिल रहा है कि मैं उनका प्रतिनिधि बनूं, उनका प्रतिनिधित्व करूं और उनके बीच में रह के उनकी बात को मैं समझूं।
अच्छा चलिए, आपने ये बात तो उनकी मान ली, लेकिन आखिरकार फिर BJP ही क्यों? और तमाम पार्टी के फॉलोअर्स भी आपके बहुत बड़े फैन हैं, बहुत सारे लोग हैं, तो भारतीय जनता पार्टी ही क्यों?
भारतीय जनता पार्टी चुनने का एकमात्र कारण ये है कि मुझसे जब मैं फिल्म में भी था, जब मैं राजनीति में नहीं भी आया था, और मुझसे जितनी बार ये सवाल किया गया कि आप देश का प्रधानमंत्री किसको देखना चाहते हैं, तो हर बार मेरे दिल से एक ही आवाज आई कि मैं चाहता हूं कि देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो फिर से नरेंद्र मोदी जी बने। तो जब मुझे राजनीति में आना हुआ तो मुझे लगा कि जो मेरे दिल की चाहत है, किसी के दबाव में नहीं, किसी के कहने में नहीं, किसी आ, किसी भी बात को ना सोचते हुए ये सोच के कि मेरा दिल क्या कहता है, मेरा दिल कहता है कि मैं अगर देखना चाहता हूं देश का प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी को, तो मुझे भाजपा ज्वाइन करना चाहिए।
भाजपा ज्वाइन करने के बाद जो सबसे बड़ी चुनौती आपके सामने आने जा रही है वो आजमगढ़ की सीट है। आजमगढ़ से अखिलेश यादव लड़ रहे हैं, क्या आपको लगता है इतना आसान होगा वहां से जीतना?
देखिए, मुझे लगता है कि ये निर्णय लेना ये पार्टी का काम है कि वो मुझे कहाँ से जिम्मेदारी देंगे। मैं इस बात के लिए दिल से धन्यवाद देता हूं माननीय नरेंद्र मोदी जी को, अखिलेश जी को, सॉरी हमारे योगी जी को कि उन्होंने मुझे ये जिम्मेदारी दी और वो इस लायक समझे कि मैं जनता का प्रतिनिधि बनूं और मैं ये चुनाव लड़ूं। अब कहां से चुनाव लड़ना है और चुनाव में क्या होना है वो जिम्मेदारी पार्टी की है। अब वो पार्टी जैसा डिसाइड करेगी।
एक और बड़ी चुनौती है, जो भी आपका ट्रेडिशनल वोटर है वो ऑलरेडी बसपा मायावती का और अखिलेश यादव का भी ट्रेडिशनल वोटर है सालों साल से। अचानक से आप फिल्में छोड़ करके राजनीति में आ गए और अब इलेक्शन लड़ेंगे, क्या लगता है आपका जो फैन फॉलोइंग है वो वोटों में तब्दील होगी?
हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि आज जो जनता है वो अच्छी तरह जानती है कि जो लोग उनकी बात करते हैं, सिर्फ उनको भुलावा देते हैं, क्या उनके लिए वो काम भी करते हैं? जब बात आती है चुनाव में लोगों को लुभाने की तो बैकवर्ड की बात करते हैं, पिछड़े की बात करते हैं, पर जब टिकट बांटने की बात आती है तो फिर ये लोग कहाँ चले जाते हैं? फिर इन लोगों को क्यों नहीं मिलता है?
जो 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 ये गठबंधन हो गया सपा और बसपा के बीच में, और कांग्रेस नहीं है लेकिन फिर भी अगेंस्ट BJP, क्या लगता है गठबंधन का कोई असर या प्रियंका गांधी के यूपी में आने का कोई असर दिखेगा?
कोई असर नहीं होगा, क्योंकि जनता सब जानती है। वो है ना, गाना था ना, ये पब्लिक है, ये सब जानती है, तो पब्लिक को धोखा नहीं दे सकते आप। उनको पता है कि आपकी नियति क्या है, आप क्या सोच के, चाहे वो गठबंधन हो या कोई भी अलायंस हो, सबको पता है कि किस नियति से ये सब हो रहा है। सब लोग मिल करके एक आदमी को रोकना चाहते हैं, आखिर क्यों? क्या उन्होंने मतलब देश को ऐसा क्या नहीं किया उन्होंने जो करना चाहिए था? आज पूरी दुनिया आज भारत के लिए ऐसा देख रही है कि हिंदुस्तान एक इतने शक्तिशाली रूप से आगे बढ़ रहा है। जब देश को इतनी तेजी से तरक्की की ओर लेके जा रहे हैं, क्यों रोकना चाहते हैं आप लोग? ये पूरा देश जानता है, ये पूरी जनता जानती है, वो किसी को बताने की जरूरत नहीं है।
अच्छा, आखिरी चीज एक और, आप कलाकार हैं, सालों साल से फिल्में, गाने, ये सब चीज किया करते हैं, अपनी कला के माध्यम से अपने गाने या डायलॉग या किसी भी तरीके से आप विशेष रूप से कुछ कहना चाहेंगे अपने वोटर सपोर्टर्स को?
आ, मैं तो बहुत पहले कह दिया था, मैं 2003 में आ, जब गायकी शुरू किया था उसी दिन कह दिया था, श्रीमान आप लोग का वोट यदि पाएंगे, केहू जवन किया नहीं करके दिखाएंगे।
तो ये निरहुआ जो पूरी उम्मीद से है कि BJP में अगर ज्वाइन करते हैं उसके बाद उनको जिम्मेदारी दी जाती है तो जाहिर सी बात है वो बड़ी चुनौती बन के उभरेंगे गठबंधन के लिए, दूसरे लोगों के लिए और जनता के लिए भी कुछ कर पाएंगे। अब देखना यह है कि जो उनके सपोर्टर हैं, जो उनकी फैन फॉलोइंग है, वो वोटों में तब्दील होती है कि नहीं। कैमरामैन नीरज कुमार के साथ शिवेंद्र श्रीवास्तव, लखनऊ।